हर साल गरीबों के मध्यम वर्ग के करीब करीब बीस हजार करोड़ रुपए।
तो सुना दोस्तों आपने बीस हज़ार करोड़ रुपए का बजट सालाना के e shram card वालों के लिए रखा गया है। दोस्तों ये जो बजट है सभी e shram card धारकों के लिए नहीं है, बल्कि कुछ ही e shram card धारकों के लिए है। दोस्तों बीस हज़ार करोड़ रुपए बीस सालाना का बजट ये कुछ ही e shram card धारकों के लिए बनाया गया है और हर महीने उन सभी e shram card धारकों को पैंतालीस हज़ार रुपये महीना मिलेगा। बड़ी खुशखबरी है। दोस्तों कौन से e shram card धारकों को ये पैंतालीस हज़ार रुपये महीना मिलेगा, क्या करना पड़ेगा, किस तरीके से उन्हें दिया जाएगा, कौन कौन सी e shram card धारक हैं, सभी कुछ हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। दोस्तों आपको बता दें, अगर आप कोई ठेला लगाते हैं या फिर कोई छोटा मोटा मैकेनिक का काम करते हैं या फिर आप कोई ऐसा काम करते हैं जिसमें आपको 10 से बारह हज़ार रुपये महीने के ही कमा पाते हैं, इससे ज़्यादा नहीं कमा पाते, तो इन सभी e shram card धारकों को सरकार की तरफ से काम दिया जाएगा, एक जॉब दी जाएगी जिसके जरिए उन्हें महीने भर वही काम करना होगा, जिससे सरकार को भी थोड़ा प्रॉफिट होगा। और दोस्तों उन e shram card धारकों को उनके काम के बदले पैंतालीस पैंतालीस हज़ार रुपये महीना के दर से दिए जाएंगे। तो दोस्तों ये बड़ी खुशखबरी है। अगर आप कोई छोटा मोटा कारो-, काम, कारोबार करते हैं, दस से पंद्रह हज़ार रुपये जिसमें कमा पाते हैं, इससे ज़्यादा नहीं हो पाते हैं आपके, तब दोस्तों आपका e shram card अगर है तो आपको मिलेगा पैंतालीस हज़ार रुपये महीना, जिसके जरिए आपको एक जॉब दी जाएगी, उस जॉब के बदले आपको पैंतालीस हज़ार रुपये महीना दिए जाएंगे। या फिर जिन e shram card धारकों के इससे ज़्यादा कमाते हैं, इससे ज़्यादा पैसा उनके पास है और वो एक महीने में पंद्रह हज़ार से ज़्यादा कमा लेते हैं, ऐसे e shram card धारकों को इसका लाभ नहीं मिल पाएगा। उन e shram card धारकों को वही लाभ मिलेगा जो कि इस टाइम चल रहा है, या फिर आगे उनके लिए कोई और योजना बनाई जाती है और कोई लाभ बनाया जाता है तो वो हम आपको वीडियो के माध्यम से बता देंगे। तो बड़ी खुशखबरी है, जैसे ही आपकी ये योजना लागू होगी तुरंत हम आपको वीडियो के माध्यम से बताएंगे। अभी इसकी घोषणा की गई है, तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आप जो वीडियो देख रहे हैं इस वीडियो के नीचे इस तरीके का लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आपको इसी पर दबा देना है। बराबर में आपके घंटी आ जाएगी, उस पर दबाकर आपको ऊपर वाले पर दबा देना है, जिससे कि दोस्तों आपका जैसी योजना लागू होगी तुरंत हम आपको वीडियो के माध्यम से बता देंगे और ला-, आप लाभ पा सकेंगे। इसमें दोस्तों आपको रजिस्ट्रेशन भी करना पड़ सकता है, जिससे कि दोस्तों आपको सबसे पहले लाभ मिल सके। तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें ताकि आपको हम समय से बता सकें।